दोस्तों, आज से 50 साल पहले तक जहां दूर दूर तक सिर्फ रेत के टीले दिखाई देते थे और मोती पैदा करने का काम किया जाता था, आज इस देश में लंबी और ऊंची ऊंची बिल्डिंगें और इमारतें दिखाई देती हैं। हम बात कर रहे हैं फारस की खाड़ी में स्थित मोती से दिखने वाले देश qater के बारे में। ग्यारह हज़ार पाँच सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैले इस देश की सीमाएं दक्षिण में सऊदी अरब से लगती हैं और शेष भाग फारस की खाड़ी से घिरा हुआ है। एक समय में qater बहुत ही गरीब देश हुआ करता था और आज qater दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल गैस का एक्सपोर्टर देश बन चुका है। तेल की खोज से पहले qater की अर्थव्यवस्था मछली पकड़ने और मोती के शिकार पर केंद्रित थी और आज qater की गिनती उन देशों में की जाती है जहां तेल और गैस के भंडार हैं। इसी तेल और गैस के कारण qater आज सफलता की सीढ़ी चढ़ता जा रहा है। qater में बहुत ही सख्त कानून है। यहाँ पर आपको अपनी आईडी और qater हेल्थ कार्ड हर वक्त अपने साथ में रखना अनिवार्य है। अगर गलती से भी आपने बाहर घूमते समय अपने पास qater आईडी साथ में नहीं रखा है तो आपको दस हज़ार रियाल तक भारी जुर्माना पड़ सकता है। qater में भी दूसरे अरब देशों की तरह महिलाओं पर कई तरह की पाबंदियां हैं। वहां महिलाओं को गाड़ी चलाने की परमिशन तो मिली हुई है, लेकिन घर से बाहर निकलने पर अबाया, जो एक तरह से बुरके जैसा पोशाक होता है, उसे पहनना अनिवार्य है। इन नियमों को तोड़ने पर महिलाओं को वहां के शरिया कानून के हिसाब से सज़ा मिलती है। qater का यह कानून सबसे बेहतरीन है। यहाँ लड़कियाँ चाहे जो भी हों, अपने घुटने से ऊपर कपड़े कभी भी नहीं पहन सकती हैं। ऐसा करना यहाँ गैरकानूनी माना जाता है। qater में drugs, alcohol, pornography, pork production ये सब चीज़ें पूरी तरह से बैन हैं। qater दुनिया का एकमात्र ऐसा देश माना जाता है जहां पर कोई भी इंसान गरीब नहीं है और ना तो यहां पर कोई भी इंसान बेकार है। qater के लोगों को इनकम टैक्स नहीं देना पड़ता है, वहीं दूसरी तरह के टैक्स भी नाम मात्र के लगते हैं। इसके अलावा वहां के नागरिकों के लिए बिजली, पानी और मेडिकल जैसी सुविधाएं बिल्कुल फ्री हैं। qater में मैकडोनल्ड के एक बर्गर की कीमत तीन सौ रुपये है और इसकी तुलना में पेट्रोल काफ़ी सस्ता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ पर एक लीटर पेट्रोल की कीमत 1.250 कतरी रियाल यानी कि लगभग पच्चीस रुपये भारतीय है। qater 2022 में फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी कर रहा है, जिसके लिए qater ने करोड़ों रुपए खर्च किए हैं। इस आयोजन के साथ ही qater पूरे अरब प्रायद्वीप का एकमात्र ऐसा देश बन जाएगा जो इस बड़ी स्पोर्ट्स इवेंट की मेज़बानी करेगा। इसके लिए qater में नौ वर्ल्ड क्लास लेवल स्टेडियम भी बनाए गए हैं, जिनमें से कुछ स्टेडियम की कैपेसिटी अस्सी हज़ार लोगों की है। और साथ ही साथ qater सरकार ने qater में मेट्रो रेलवे भी बनवाई है। विश्व के भूगोल में qater देश का एक अलग ही स्थान है। यहाँ हर दिन दुनिया के कोने कोने से हजारों लोग अपनी भविष्य और खुशहाल जीवन जीने के लिए, नौकरी करने के लिए अरब के इस छोटे से देश में आते हैं। qater की आबादी विश्व की कुल आबादी का सिर्फ 0.04 परसेंट ही है, क्योंकि qater की कुल जनसंख्या लगभग 28 लाख के आसपास है, जिनमें से आधे से अधिक प्रवासी हैं जो अन्य देशों से नौकरी की तलाश में आए हुए हैं। एक समय qater बहुत ही गरीब देश हुआ करता था।
सऊदी अरब, बहरीन, तुर्की और ब्रिटेन ने इस देश पर शासन किया और qater को जमकर लूटा। इन देशों की गुलामी में qater का हाल ऐसा था कि वहाँ के स्थानीय लोग दो वक्त के खाने के लिए मोहताज हो गए थे। सत्रह सौ तिरासी तक qater तुर्की के हाथ में था। ब्रिटिश उपनिवेश बनने के बाद qater का नाता ब्रिटेन से गहरा हो गया था। जब ब्रिटेन ने qater को आज़ाद किया तो उसकी बागडोर उसने सऊदी अरब के हाथ में दे दी। मोहम्मद अल थानी को वर्तमान qater का संस्थापक कहा जाता है। शेख हमद ने जब qater की सत्ता को अपने हाथ में लिया तो उन्होंने सऊदी अरब से अपने आप को अलग कर लिया। qater के पास इतनी जनसंख्या नहीं थी कि वो खुद की सेना बना सके, इसीलिए उन्होंने दूसरे देशों को अपने देश में सैनिक अड्डा बनाने के लिए इनवाइट किया। सऊदी अरब को qater फूटी आंख ना सुहाता है। qater भी जानता है कि तेल और गैस के भंडार ज़्यादा समय तक साथ नहीं दे सकते, इसीलिए उसने कई विकल्प खोजे। qater भले लगभग पूर्णतः राजशाही वाला देश है, लेकिन उसने अपने नागरिकों को रखने के लिए बहुत से काम किए। एजुकेशन हब के जरिए qater अरब का शिक्षा का केंद्र होता जा रहा है। qater की सरकार एक पूर्ण राजशाही है जिसका नेतृत्व अल थानी परिवार करता है। वर्तमान में अमीर तमीम बिन हमद अल थानी हैं, जिन्होंने 25 जून 2013 को सत्ता में संभाली थी। वह राजा हमद बिन खलीफा के चौथे बेटे हैं। आज qater दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल गैस का एक्सपोर्टर देश बन चुका है, जहां 1940 से पहले qater के लोग समुद्र से मछली पकड़कर और मोती निकालकर बेचते थे, जिससे उनका जीवन चलता था। वहीं आज qater में बेरोजगारी की दर 0.1% से भी कम है। 1940 में जब से qater में तेल और गैस के भंडार मिले हैं, तब से वह देश तरक्की की राह पर आगे बढ़ने लगा है और इस देश की जीडीपी की रफ्तार भी तेज हो गई है। अल जजीरा को qater का माउथ पीस भी कहा जाता है, क्योंकि अल जजीरा चैनल के जरिए ही qater को एक अलग पहचान मिली। दोस्तों, जीवन में दुख, तकलीफ, मुसीबत और परेशानी की परिस्थितियां तो आती रहती हैं। इनसे डर कर या हार कर भागने की जगह आपको अपना हौसला बनाए रखना चाहिए। लाइफ में अगर कुछ करना है, आगे बढ़ना और कुछ करके दिखाना है तो खुद को मोटिवेट रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो मेहनत पर विश्वास करें, किस्मत की आजमाइश तो जुए में होती है। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और कहानी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।